8 नवंबर को Chandra grahan लगने वाला है। सो गाइज 15 दिन के अंदर हम लोग दो दो grahan को देखेंगे। इस चीज़ को लेकर, इस चीज़ से रिलेटेड एक प्रेग्नेंट लेडी के मन में बहुत सारा डर है। अगर ये वीडियो आपने देख लिया है तो वो सारे डर जो आपके अंदर है वो ख़त्म होने वाला है। इस वीडियो के अंदर मैं कुछ चुनिंदा नियम बताऊंगी। गाइज मैं इतने लंबे चौड़े नियम नहीं बताती हूँ जो आप फॉलो नहीं कर सके, फिर मेरे बताने का क्या फ़ायदा हुआ। मैं उन्हीं नियम को बताती हूँ जिसकी हमें ज़रूरत पड़ती है, जो हमारे लिए कारगर है और जो मैंने मेरी प्रेगनेंसी में फॉलो किया था, जो गांव की महिलाएं आज भी उन सारे नियमों को देखती हैं और मानती हैं। वीडियो स्टार्ट होने से पहले एक चीज़ बता दूं कि इस वीडियो के अंदर बताया जाएगा कि जो Chandra grahan है वो कब पड़ने वाला है, क्या सूतक लगने वाला है, Chandra grahan की क्या टाइमिंग होगी, एक प्रेग्नेंट लेडी को क्या करना है और क्या नहीं करना है। जो भी आपके मन में अभी सवाल चल रहे हैं grahan से रिलेटेड, उन सारे सवालों का जवाब सिंगल मैं एक वीडियो में देने वाली हूँ। सो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। Welcome, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Primemom चैनल। पहली बार अगर आए हैं इस चैनल पे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस पे डेली मोस्टली मैं प्रेगनेंसी टिप्स की वीडियोस लेकर आती हूँ, जिसमें मैंने मेरी प्रेगनेंसी के खूबसूरत से अनुभव को यहाँ पे शेयर किया है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं grahan की। जो Chandra grahan है या सूर्य grahan, कोई भी grahan हो, इसे हमेशा अशुभ माना जाता है। लेकिन ये जो साल 2022 का आखिरी जो Chandra grahan है 8 नवंबर को, ये बहुत ही प्रभावशाली माना जा रहा है, क्योंकि 15 दिन के अंदर दोबारा grahan लगना, कह सकते हैं ये किसी महाभारत के युद्ध से कम नहीं होने वाला है। अब क्या करना है और क्या नहीं करना है, पहले हम बात कर लेते हैं क्या क्या नहीं करना है। सो गाइज, grahan के दौरान आपको किसी भी नुकीली वस्तु का इस्तेमाल नहीं करना है, आपको बाहर नहीं जाना है, भगवान को स्पर्श नहीं करना है, ये चुनिंदे काम आप बिल्कुल मत कीजिए। अब ये है कि करना क्या क्या है। आप grahan के दौरान खाना खा सकती हैं, जो चीज़ें भी खानी चाहे, जूस पी सकती हैं, पानी पी सकती हैं, अपनी दवाइयाँ खा सकती हैं। आपके पति के लिए तो उनके लिए कोई नियम नहीं है, उनको अपना काम करने दीजिए, आप ही घर में बैठ के नियमों का पालन कीजिए। सो, अगर टाइमिंग की बात करें तो 8 नवंबर को ये दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट से grahan लगने वाला है, जो कि शाम सात बज के सत्ताईस मिनट तक रहेगा। पूरा टाइमिंग कवर होने वाला है, पूरे छः घंटे का Chandra grahan है। सो, नियमों का पालन कीजिए, रिलैक्स रहिए, grahan से इतना डरने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने सच्चे मन से नियमों का पालन किया है तो। अब गाइज नेक्स्ट बात करते हैं ये दिखाई कहाँ कहाँ देने वाला है। बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, ये भारत में दिखाई देगा। भारत के किन राज्यों की बात करें तो ये कोलकाता, सिलीगुड़ी, पटना और भी कई जगहों पर दिखाई देने वाला है। किसी यूरोप, एशिया, अलग-अलग कंट्रीज़ में भी दिखाई देने वाला है। सो गाइज आप इस चीज़ को मान सकती हैं कि जो नियम बताए जाते हैं वो आपकी सहूलियत के लिए बताए जाते हैं। अब अगर नेक्स्ट हम बात करते हैं grahan की, तो grahan समाप्त होने के बाद आपको grahan के दौरान जो आपको क्या करना है कि एक कमरे में रहना है, लाइट आपके ऊपर कोई भी हार्मफुल रेज नहीं पड़े। उसी दौरान आपको एक अपनी लंबाई का धागा अपने पास रखना है। जो धागा होगा वो उजला, लाल या फिर पीले कलर का होगा। इस धागे को grahan के दो चार दिन पहले ही आप कट करके रख लीजिए। ऐसा नहीं हो grahan चल रहा है और आप कैंची चला रही हैं, तो पहले ही मना किया हुआ है कि नुकीली वस्तु का इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि उससे आपको चोट लग सकती है, आपके हाथ जो होंगे थोड़े बहुत कट सकते हैं। सो गाइस, सारे नियम को बता दिए गए। कुछ पूछना है तो नीचे मुझे आप कमेंट कीजिए। Thanks for watching guys, मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.